हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों को जय हिंद, जय श्री राम, राधे राधे। आप जानते हैं कि आज से चार पाँच दिन बाद आपका NDA CDS का पेपर है और दो हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास हो चुकी थी जिधर हमने मेज-, मेजोरिटी CURRENT AFFAIRS हमने कवर कर लिया है। ये आज हमारी लास्ट क्लास है और आप मान के चलिए कि तीन क्लासेस हैं, इसमें से काफ़ी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। लगभग सात आठ महीने का जो इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS था वो हमने केवल इन तीन क्लासेस में कवर कर लिया। It is our third part, ये हमारा तीसरा पार्ट है। क्लास को बहुत ध्यान से देखिएगा, लगभग एक घंटे की क्लास रहेगी जिसमें सारा CURRENT AFFAIRS हमारा करा, मतलब कवर हो जाएगा, ठीक है ना। चलो अभी ना स्टार्ट करते हैं। देखो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है। यहाँ अगर हम देखें sir nineteenth non alignment movement summit हुआ। देखो अगर हम ये देखें सर, ये उन्नीसवां नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट था जो कहाँ पे हुआ सर, ये हुआ कंपाला में। कंपाला किधर है सर, जो युगांडा का कैपिटल है, और ये हुआ उन्नीस बीस तारीख को। और वहीं अगर हम देखें सर, ये जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट है ना, देखो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बेसिकली क्या है कि शुरुआत से ही अगर हम देखें एक चीज को, आप देखो कि शुरुआत से ही सर रशिया और अमेरिका के बीच में कोल्ड वॉर चल रहा था। कोल्ड वॉर चल रहा था मतलब ये कि दोनों सामने नहीं थे, लेकिन हाँ दोनों के बीच में लड़ाई चल रही थी, रशिया और अमेरिका के बीच में। तो उस समय पर ये चीज देखने को हुई थी कि काफी सारे देश तो रशिया की तरफ झुक गए और काफी सारे देश ऐसे थे सर जो आपके अमेरिका की तरफ चले गए। लेकिन इंडिया ने कहा कि भैया we want to be a neutral country, कि हम एक न्यूट्रल देश होना चाहते हैं, ना तो हम अमेरिका की तरफ जाना चाहते ना हम रशिया की तरफ जाना चाहते, we want to be the neutral country. तो ऐसे जितने भी देश रहे वो बोले नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट उन्होंने शुरू किया। नॉन अलाइनमेंट की मतलब किसी की तरफ झुकाव नहीं है, किसी की तरफ झुकाव नहीं है, हम एकदम न्यूट्रल रहना चाहते हैं। तो इसी तरीके की मीटिंग नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट हुआ था, अभी रिसेंटली समिट हुआ, उसी नेम के लिए अभी समिट हुआ था, जो बेसिकली हुआ था कंपाला में। कहां पे सर, युगांडा की कैपिटल है। उन्नीस बीस जनवरी को हुआ है, जिसमें हमारे भारत के external affair minister S Jaishankar ने पार्टिसिपेट किया था। याद रहे, देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा, लेकिन CDS के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। NDA में इतना ज्यादा डीप देखने को नहीं मिलता, but still for CDS perspective ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट न्यूज है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं सर, ब्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है सर, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसे तो स्टार मार्क कर लो, इसे थ्री स्टार मार्क कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, क्वेश्चन बन सकता है। देखो अगर मैं देखूं सर, व्लादिमीर पुतिन ने जो रशिया के राष्ट्रपति हैं, इन्होंने अनाउंस किया कि रशिया 2024 ब्रिक्स का चेयरमैनशिप करने वाला है। बेसिकली एक जनवरी को हो गया ये, मतलब अगर अनाउंसमेंट हो चुका है। बेसिकली क्या है सर, ब्रिक्स के बारे में अगर हम देखें, सुनना जरा, जो आज आप ब्रिक्स देख रहे हो, बेसिकली अगर हम देखें सर, यहां ब्रिक्स का मतलब आप जानते हो क्या है सर? ब्रिक्स का मतलब है B for Brazil, आर फॉर आपका रशिया, रूस, आई फॉर इंडिया और सी फॉर चाइना। शुरुआत में इन चारों देशों ने मिलके, शुरुआत में इन चारों देशों ने मिलके ग्रुप बनाया था जिसका नाम ब्रिक था। आजकल क्या है कि इंटरनेशनल थोड़ा डेवलपमेंट करने के लिए काफी सारे देश एक दूसरे के साथ रिलेशन बिल्डअप करता है, एक दूसरे के साथ ग्रुप बनाते हैं। जैसे अपन लोग नहीं होते कॉलोनी में रहते तो हम एक दूसरे के साथ ग्रुप बनाते हैं, समूह बनाते हैं, ऐसी देश भी क्या करता है और देशों के साथ ग्रुप बनाता है। तो अभी अगर हम देखें सर, पहले शुरुआत में जो बना ना ब्रिक्स, उसमें केवल चार देश थे, फिर पांचवा देश साउथ अफ्रीका जुड़ गया तो इसका नाम साउथ अफ्रीका जब जुड़ गया तो इसका नाम ब्रिक्स पड़ गया। पहले खाली ब्रिक था ये, तो मतलब इसके अंदर पांच देश हुआ करते थे, उनकी मीटिंग्स होती रहती है। तो अभी सर सोलहवीं मीटिंग होगी और ये होगी कजान रशिया में, और कब होगी? अक्टूबर 2024 में। राइट now अभी अप्रैल चल रहा है, अप्रैल चल रहा है सर। ये मीटिंग कब होने वाली है? अक्टूबर में होने वाली है, रशिया में होने वाली है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है कि सर 2024 में जो ब्रिक्स की मीटिंग हो रही है वो कहां हो रही है? सर ये हो रही है रशिया में अक्टूबर 2024 में, दैट्स इट. और ये कौन से नंबर वाली मीटिंग है सर? सोलहवीं। अच्छा याद रखना सोलहवीं है। अच्छा मैं जानना चाहूंगा सर फिफ्टींथ जो ब्रिक्स हुआ था सर, फिफ्टींथ जो ब्रिक्स एडिशन हुआ था वो किधर हुआ था? करंट अफेयर का इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, पिछला भी पूछता है और आगे वाला भी पूछता है कि पिछला जो मीटिंग हुआ है वो कहां हुआ है, कब हुआ है, ठीक है। अगला जो मीटिंग होगा वो कब होगा और कहां होगा। तो नेक्स्ट जो ब्रिक्स की मीटिंग होने वाली है ना सर, वो अक्टूबर 2024 में होने वाली है और सर ये रशिया में होने वाली है। इज इट ओके? रशिया में होने वाली है, जगह कौन सी? कजान। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट है सर, पंद्रहवां जो ब्रिक्स का एडिशन था वो कहां हुआ था, वो कहां हुआ था, इंपॉर्टेंट है। अच्छा हाल फिलहाल में अगर हम देखें ब्रिक्स के मेंबर और ज्यादा जुड़ गए, अभी रिसेंटली ब्रिक्स में और ज्यादा मेंबर जुड़ चुके हैं। मतलब आज जैसे इजिप्ट है, इथोपिया है, ईरान है, सऊदी अरेबिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हैं। सर ये सारे के सारे अभी ब्रिक्स के फुल मेंबर्स बन चुके हैं। अभी तक ब्रिक्स में केवल पांच देश थे, लेकिन अब ये कंट्री और जुड़ चुका है, जिसकी वजह से ये खबर और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुकी है। अभी अगर वो बोलेगा ना इनमें से कौन सा ब्रिक्स का मेंबर नहीं है, तो तुम्हें सारे मेंबर्स याद रखना है। पहले पांच थे, नाम से पता चल जाता था, but right now some members और ब्रिक्स के साथ जुड़ चुके हैं। Okay, these all are the what right now members of BRICS, कि अभी वर्तमान में सारे के सारे ब्रिक्स के सदस्य हैं। आई होप सो आपको समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं सर बिम्स्टेक। देखो बिम्स्टेक अगर हम देखें सर, बिम्स्टेक का फुल फॉर्म देखना जरा सर, इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. मतलब सर जैसे अगर आप ये देखें, यहां थोड़ा सा अगर आप ध्यान से देखें, इधर ना, इधर अगर जैसे अगर हम देखें, यहां आपका साउथ एशिया है सर, ये वाला जो पोर्शन है साउथ एशिया है, और यहां बे ऑफ बंगाल है, इधर बे ऑफ बंगाल है। तो क्या है कि यहां के देशों ने ग्रुप बना लिया ऐसे करके ना, यहां के देशों ने ग्रुप बना लिया जिसको वो बोल देते हैं बिम्स्टेक।
जिसको बोलते हैं बिम्स्टेक। इसमें टोटल सेवन कंट्रीज हैं, इसमें टोटल सेवन कंट्रीज हैं। और इसमें बताइए क्या करते हैं ये सारे सातों के सातों देश, कोई टेक्निकल मतलब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड के एडवांसमेंट हो या फिर किसी भी तरह की मुद्दा हो तो उस पर डिस्कशन कर लेते हैं, बैठ के बैठ के डिस्कशन कर लेता है। तो सर बिम्स्टेक में टोटल कितना कंट्री है? सात कंट्री है, याद रहेगा ना बिम्स्टेक। और अभी रिसेंटली सर सत्रह जुलाई 2023 को, सत्रह जुलाई 2023 को इंडिया के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, वो ना सर बे ऑफ बंगाल में, मतलब जो आपका बिम्स्टेक का मीटिंग हुआ है कहां पे, बैंकॉक थाईलैंड में हुआ, वहां पर गए। Is it okay? Sir basically सब बिम्स्टेक मेंबर्स का काम है कि जो भी आजकल चैलेंजेस हो रहे हैं, देश विदेशों में लड़ाई चल रही है, उन्हें आपस में सॉल्व करना, उन्हें आपस में सॉल्व करना और साथ ही साथ सहयोग करना, कॉपरेशन करना। किस चीज को, कोई भी मतलब प्रॉब्लम चल रही है हेल्थ से रिलेटेड, फूड से रिलेटेड, इन सब प्रॉब्लम्स को बैठ के सुलझाना। Is it okay? Sir BIMSTEC में जो मेंबर्स हैं, जैसे इंडिया है, बिम्स्टेक में जो मेंबर है इंडिया है, नेपाल है, इधर भूटान भी है, समझ रहे हो ना, these are the members, Bangladesh है। तो अगर हम ये देखें कहीं ना कहीं यही सारे मेंबर्स हैं, थाईलैंड भी है, ओके एक्सेट्रा। तो ये सारे के सारे बिम्स्टेक के मेंबर्स हैं। आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा। डन, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सर, नेक्स्ट है, ये इंपॉर्टेंट न्यूज थी। इसके बाद अगर हम देखें sir twenty third SCO summit 2023, again sir और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लो यहां से, एससीओ से, जी सेवन से, जी ट्वेंटी से, इधर ब्रिक्स से, इधर से एक क्वेश्चन श्योर आएगा, मैं बता रहा हूं, लिख लो, SCO, BRICS, G seven, G twenty, इन चारों में से एक क्वेश्चन आना तय है हंड्रेड परसेंट। अभी अगर हम देखें ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एससीओ बोले तो Shanghai corporation organisation, Shanghai corporation organisation, इसमें अगर हम देखें सर इसके अंदर टोटल नाइन कंट्रीज हैं। इस ग्रुप के अंदर टोटल कितना कंट्रीज है? नाइन। सर कौन कौन सा कंट्रीज है? इंडिया है, पाकिस्तान भी है, रशिया भी है और चाइना भी है, और एक आपका ईरान भी है। तो ये हमारे मेन कंट्रीज हो गए, ये तो हमारे कंट्रीज हो ही गए। साथ ही साथ अगर हम देखें उज्बेकिस्तान है, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान और सर किर्गिस्तान। तो याद रहे सर बेटा ये ना सारे के सारे नौ मेंबर्स हैं, ये सारे के सारे एससीओ के नए मेंबर्स हैं। अच्छा अब अगर हम देखें इसमें भी कुछ नए मेंबर्स जुड़े हैं, शुरुआत से इतने सारे मेंबर्स नहीं थे। और अभी एससीओ का जो मीटिंग हुआ है ना सर, अभी एससीओ का जो मीटिंग हुआ है सर, इसका चेयरमैनशिप इंडिया ने किया है, याद रखना इंपॉर्टेंट है कि एससीओ का मीटिंग कब हुआ था, 4 जुलाई 2023 को हुआ था और चेयरमैनशिप का किसने किया था, इंडिया ने। इसका थीम क्या था, टुवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ। इसका जो थीम रहा है ना, इसका जो विषय रहा है, इसका इस बार विषय रहा है टुवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, जिधर मैं स्टार लगा रहा हूं ना, समझ जाओ कि वो खबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो आप जानते हैं कि जस्ट आफ्टर 4 और 5 डेज आपका NDA का पेपर है। मैंने जो 3 क्लासेस कराई हैं उतना कर जाना, इसका गारंटी तो नहीं लेता कि सर आपको एक एक क्वेश्चन मिल जाएगा, लेकिन इतना जरूर है कि आप मतलब क्या मेजोरिटी क्वेश्चंस CURRENT AFFAIRS के कर लोगे, मेजोरिटी क्वेश्चन CURRENT AFFAIRS के कर लोगे, बहुत ज्यादा बेनिफिट आपको इन क्लासेस से मिलने वाला है। Okay now sir Henley passport index, Henley passport index मतलब क्या है, ये एक तरह का इंडेक्स है सर जो बताता है कि किस कंट्री का पासपोर्ट कितना ज्यादा पावरफुल है, किस कंट्री का पासपोर्ट कितना ज्यादा पावरफुल है। जैसे मान के चलो अगर आपके पास इंडिया कंट्री का पासपोर्ट है तो इंडिया कंट्री के पासपोर्ट से आप कई सारे देशों में घूमने जा सकते हो। लेकिन अगर आप पाकिस्तान जाना चाहोगे, मतलब एक ही पासपोर्ट से, मतलब आपको हर ज-, हर जगह का अलग-अलग पासपोर्ट नहीं बनवाना पड़ेगा। तो बेसिकली अगर हम देखें सर, इंडिया का जो पासपोर्ट रैंक है ना वो 85 है। इंडिया का जो पासपोर्ट का रैंक है ना सर वो 85 है, 85 है, पहले 84 था, अभी 2024 में एक रैंक और स्लिप हो गया है। पासपोर्ट का पावर बताता है ये वाला जो आपका इंडेक्स है। और वहीं अगर हम देखें सर आपका Italy, Japan, France, Germany etcetera, sir ये जितने भी कंट्री रहे ना, वैसे काफी टाइम से जापान अकेला आ रहा था, अभी इस बार ये सारे के सारे टॉप कंट्री रहे कि सबसे ज्यादा पासपोर्ट की जो पावर मानी जाती है ना वो इन कंट्री की मानी जाती है, इस कंट्री की मानी जाती है। वहीं इंडिया का पासपोर्ट के मामले में जो रैंक है सर वो 85 है। ये कई बार आता है, ये इंपॉर्टेंट है सर, ये कवर, ये इस तरह का क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अच्छा, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की अगर हम बात करें तो सर ये इसका नाम है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है, और इसे रिलीज किसके द्वारा किया जाता है sir? Henley and Partners, a global citizenship and residency, residence advisory firm है, ठीक है। ये रिलीज करता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स को, इज इट ओके? और ये किसके द्वारा? इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के द्वारा जो डाटा मिलता है उस डाटा के बेसिस पर सर ये पासपोर्ट इंडेक्स रेडी किया जाता, बताया जाता है कि किस देश का पासपोर्ट का पावर कितना है, ठीक है। तो इंडिया का जो पासपोर्ट इंडेक्स में रैंक है सर इट इज 85, याद रखना, फ्लैट आता 2024 में और 2023 में यही पासपोर्ट रैंक 84 था। इज इट ओके? अच्छा, शुरू करने से पहले, अभी इस चीज क्लास को कंटिन्यू करने से पहले एक चीज आप जरूर देखें, जो भी बच्चे इस बार NDA की तैयारी कर रहे हैं या फिर अभी सोच रहे हैं कि मेरे को NDA की प्रिपरेशन करनी चाहिए, जो भी ट्वेल्थ पास है और उन्हें लगता है कि सर मेरे को ऑफलाइन रिक्वायरमेंट है, ऑनलाइन रिक्वायरमेंट है, तो Katara Academy आपके लिए जबरदस्त बैच लेकर आई है, जुनून बैच। जबरदस्त बैच है सर जुनून बैच, जो आपको टारगेट करेगा NDA 2 2022।
को, और ये स्टार्ट हो रहा है सर 25 अप्रैल से। ये बैच 25 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। अगर आपका सपना है सेना में जाने का और आपको लगता है कि सर मेरे को थोड़ा सा प्रिपरेशन का रिक्वायरमेंट है, आपको लगता है कि आप यूनिफॉर्म के पास जाना चाहते हैं, तो ये बैच आपके लिए बहुत जबरदस्त अपॉर्चुनिटी हो सकता है। इसे ग्रैब कर लें अगर आपको लगता है प्रिपरेशन की रिक्वायरमेंट है। Is it okay? और इस बैच के बारे में किसी भी तरह का इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। चलो now sir, India joins Artemis Accord. देखो बेसिकली अगर हम देखें सर, भारत ने आर्टेमिस अकॉर्ड ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। और ये कौन से नंबर का देश बन गया सर? 27वें नंबर का, याद रखना। इससे पहले इस अकॉर्ड में 26 देश पहले शामिल हो चुके हैं। मतलब जून 21 2023 को आर्टेमिस अकॉर्ड का इंडिया 27वां हिस्सा बना है। मतलब इससे पहले 26 देश इसमें जुड़ चुके हैं। इस आर्टेमिस अकॉर्ड की अगर हम बात करें, इसको ना यूएस स्टेट डिपार्टमेंट और नासा ने बनाया था। शुरुआत में इसमें केवल 7 देश हुआ करते थे, Australia, Canada, Italy, Japan, Luxembourg और यूएई और यूके। 2020 तक केवल 7 देश थे और अभी बढ़ते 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 अब 27 देश हो चुके हैं। और इस आर्टेमिस अकॉर्ड का इंडिया 27वां हिस्सा बना है। एक्चुअली अकॉर्ड मतलब बेसिकली समझौता होता है। इस समझौते में क्या करने वाले हैं कि सर ये जो स्पेस एजेंसी आप जानते हैं नासा स्पेस एजेंसी है, इसमें क्या करने वाले हैं, ये एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने वाले हैं। स्पेसिफिकली आम आदमी को भी स्पेस में भेजने वाले हैं। मिशन चल रहा है इनका ना, तो उसमें इंडिया भी इनका मेंबर बन चुका आर्टेमिस अकॉर्ड का 27वां हिस्सा, ठीक है। चलो समझ में आ रहा है ना। नेक्स्ट है sir Aditya L one, India's first solar mission. आप जानते हैं आदित्य एल वन इंपॉर्टेंट है सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 6 जनवरी 2024 को आदित्य एल वन सूरज के ऑर्बिट में एंट्री कर चुका है। लगभग इसको 4 महीने लग गए यहां तक पहुंचते हुए, क्योंकि आपको पता है आदित्य एल वन को इसरो ने कब लॉन्च किया था सर? इसने किया था सितंबर 2 2023 को। अच्छा, इस मिशन को कहां से लॉन्च किया गया सर? Satish Dhawan space centre. देखो पता है क्या है ना, अलग अलग ग्रहों को पढ़ने के लिए मिशंस भेजे जाते हैं, जैसे कैसिनी हाइजीन सैटर्न को पढ़ने के लिए भेजा गया था, ऐसी वॉयेजर, न्यू होराइजन स्पेसक्राफ्ट, ये स्पेसक्राफ्ट जुपिटर को पढ़ने के लिए भेजे गए थे। चंद्रयान चंद्रमा के लिए भेजा गया था, मंगलयान मंगल के लिए भेजा गया था। उसी तरीके से आदित्य एल वन मिशन जो है ये सूरज के लिए भेजा गया है। ये भारत का पहला मिशन है जो सन का स्टडी करेगा, सन का स्टडी करेगा और इसको लॉन्च किया गया था 23 सितंबर को और अभी ये पहुंच चुका है 6 जनवरी 2024 को। आदित्य का मतलब पता है इसका नाम आदित्य क्यों रखा है? एक्चुअली आदित्य संस्कृत शब्द है जिसका मतलब सर सूरज है, जिसका मीनिंग सूरज है, और एल वन का मतलब है sir Lagrange point. Is it okay? Lagrange point sir ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो वहां तक ये जाएगा, वहां तक ये आदित्य एल वन मिशन जाएगा। ऐसा नहीं कि सूरज पे एग्जैक्टली, जैसे चंद्रयान क्या था कि चंद्रमा पर चला गया, ऐसे ही सूरज पे नहीं जा सकता, क्योंकि सूरज पे तो सर इतनी गर्मी है कि सर इसे दूर से चला देगा। स्टिल ये कई मिलियन किलोमीटर दूर है वहां से, लेकिन यहां तक गया है, इसलिए इस मिशन का नाम आदित्य एल वन है, ठीक है। लैग्रांज पॉइंट तक गया। नेक्स्ट है sir Nobel prize in physiology और मेडिसिन, मतलब सीधे सीधे अगर कहें बायोलॉजी में मेडिसिन इस बार जो नोबेल प्राइज मिला है किसको मिला है, 2023 का पेपर उठा के देख लेना सर। नोबेल प्राइज से लगातार क्वेश्चन आते रहे, ये बात मुझे बताने की जरूरत नहीं है। रेगुलर बेसिस पे नोबेल प्राइज से क्वेश्चन आते हैं, चाहे NDA का पेपर देने जा रहा हो चाहे CDS का। मैंने पिछली क्लास में भी दो नोबेल प्राइज के बारे में बता दिया था और इस क्लास में भी मैं तीन चार नोबेल प्राइज के बारे में बता दूंगा, ठीक है। तो सर मेडिसिन के लिए जो नोबेल प्राइज मिला है ना, वो मिला है कैटलिन कारिको को, कैटलिन कारिको, और दूसरा मिला है सर ड्रू वीजमैन को। Is it okay? Katalin Kariko और ड्रू वीजमैन ये वो व्यक्ति हैं जिनको मेडिसिन में मतलब नोबेल प्राइज मिला है ना, बायो में नोबेल प्राइज मिला है। और इसलिए मिला है क्योंकि इन्होंने न्यूक्लियोसाइड बेस के मॉडिफिकेशंस किए हैं जिससे हमारे क्या है कोविड नाइनटीन से लड़ने वाली वैक्सीन्स रेडी हो रही हैं। Is it okay? तो इंपॉर्टेंट डिस्कवरी था कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए, इस वजह से सर कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को नोबेल प्राइज मिला है। ओके सर, then है Nobel prize in physics. Physics में नोबेल प्राइज फ्लैट क्वेश्चन आते हैं, ज्यादा नहीं पढ़ना सर। 2023 का फिजिक्स का नोबेल प्राइज किसको दिया है? पियरे एगोस्टिनी, पियरे एगोस्टिनी को मिला है सर, फ्रैंक क्राउज को मिला है और साथ ही साथ एन एल ह्यूलेर को मिला है, ठीक है। इन सबको ये नोबेल प्राइज मिला फिजिक्स में, तीनों को, तीनों को मिला है। और वहीं अगर हम देखें सर, इन्होंने ना एक्सपेरिमेंट्स किए थे, एक्सपेरिमेंट मेथड्स किस चीज के लिए sir? Attosecond pulses of light को जनरेट करने के लिए, ठीक है। अब किसके लिए मिला मत याद रखना, इतना टाइम नहीं है कि तुम इसे याद रखो, बस ठीक है अंडरलाइन कर लो कि हाँ इन तीनों को नोबेल प्राइज मिला फिजिक्स में। वहीं अगर हम देखें सर, पियरे एगोस्टिनी कहाँ फ्रांस के हैं और ये प्रोफेसर हैं ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी में जो कि अमेरिका में। वहीं अगर हम देखें फ्रैंक, आपके जो फ्रेंच क्राउज हैं ये हंगरी के और ये भी प्रोफेसर हैं कहां पे? लुडविग मैक्सिमिलियंस यूनिवर्सिटी जर्मनी में। और एन एल ह्यूलियर सर फ्रांस के हैं, ये भी प्रोफेसर हैं, ठीक है। ये हमारी लुंड यूनिवर्सिटी है जो स्वीडन में है। डन बच्चा, तो याद रहे ये इनको फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिला है। डन, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है sir Nobel prize in chemistry. Sir chemistry में नोबेल प्राइज किस किस को मिला है, ठीक है। केमिस्ट्री में जो नोबेल प्राइज मिला है ना, क्वांटम डॉट्स के सिंथेसाइज के लिए मिला है, किस किस को? माउंगी जी बावेंडी को मिला है, दूसरा लुइस ई ब्रूस को मिला है, और तीसरा एलिकेसी येकिमोए को मिला है। Is it okay? नाम थोड़े अजीब अजीब से हैं, मैं खुद नहीं पढ़ पा रहा हूं, ठीक है। बस एक फेयर आइडिया, जनरली ऐसा नहीं है कि तुम ना पूरा अच्छे से पढ़ो, बस एक थोड़ा सा फेयर आइडिया डेवलप कर लेना। Is it okay? और वहीं अगर हम देखें सर, ये भी जो आपके माउंजी जी वेवेंडी हैं, फ्रांस के प्रोफेसर हैं एमआईटी में, लुइस ई ब्रूस अमेरिका के हैं और ये भी प्रोफेसर हैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी में, और एलेक्से येकिमोव, एलेक्से येकिमोव ये रशिया के हैं और सर न्यूयॉर्क यूएसए में फॉर्मर साइंटिस्ट भी रह चुके हैं। ओके, दैट्स इट. अच्छा समझ में आ रहा है ना? दो के नोबेल प्राइज में मैं पहले भी डिस्कशन कर चुका हूं। Now sir Vikram one rocket, Vikram one rocket, देखो पता है ऐसे पूछेगा कि विक्रम वन रॉकेट को किसने लॉन्च किया है, और बहुत सारे बच्चे ना इसमें इसरो की तरफ चले जाएंगे, लेकिन एक्चुअली मैं, मैं आपको बताऊं ना तो सर विक्रम वन रॉकेट को ना लॉन्च किया है इंडिया की एक स्पेस कंपनी जिसका नाम है स्काई रूट एरोस्पेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि विक्रम वन को सर आपके इसरो ने लॉन्च नहीं किया, इसको लॉन्च किया स्काई रूट एरोस्पेस ने। Is it okay? वहीं अगर हम देखें sir countries private sector capacity को डेवलप करेगा ये, कि सर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन और उसके बाद भी रॉकेट लॉन्च कर रहे हैं। विक्रम नाम विक्रम भाई, विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। सब मल्टी स्टेज रॉकेट है ये, जो बेसिकली अगर हम देखें 480 पेलोड का कैपेसिटी रखता है, ठीक है। और सर हैदराबाद की कंपनी है, private company sky route aerospace, उसने लॉन्च किया है। तो आपने पूरा याद नहीं रखना, बस इतना याद रखना है कि Vikram one rocket sky root aerospace ने लॉन्च किया है, जो हैदराबाद की एक प्राइवेट कंपनी है। नेक्स्ट है sir ISRO's PSLV C fifty six put seven satellite in orbit. देखो इसरो की एक आपका रॉकेट है PSLV polar satellite launching vehicle C fifty six. Is it okay? सुना होगा इसके बारे में आपका पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, बहुत ही मतलब मैं कह सकता हूं इसरो की स्प्लेंडर प्लस है ये। जैसे सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ी नॉर्मली बाइक ना स्प्लेंडर प्लस होती है, ऐसे ही इसरो ज्यादातर ना इस्तेमाल सर पीएसएलवी का करता है। जब भी सैटेलाइट्स को भेजना होता है इसरो किसकी तरफ जाता है? पीएसएलवी की तरफ। बहुत ही सस्ते में सैटेलाइट्स को, उपग्रह को सर ना ऑर्बिट्स तक ले जाता है। और अभी इसरो सी फिफ्टी सिक्स इसका वेरिएंट छप्पनवा था, सात सैटेलाइट ऑर्बिट में पहुंचाई है। अच्छा इसको लॉन्च कहां से किया गया था? श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया था, सतीश धवन स्पेस सेंटर से। जुलाई तीस की बात है ये। और इसमें एक सैटेलाइट सर बेसिकली अगर हम देखें सिंगापुर की है, बाकी छह भारत की थी, तो टोटल सात सैटेलाइट है। नेक्स्ट है सर स्पेस एक्स, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं बता रहा हूं ये खबर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लो।
SpaceX world's largest communication satellite. Sir SpaceX विश्व की सबसे बड़ी प्राइवेट संचार उपग्रह, प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट। इससे बड़ी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, लेकिन सर वो किसी कंट्री की है, लेकिन ये प्राइवेट मतलब प्राइवेट कंपनी का सबसे बड़ा सैटेलाइट है ऑल ओवर द वर्ल्ड। इसको लॉन्च पता है किसने किया? फैल्कन हैवी ने लॉन्च किया। फैल्कन हैवी लॉन्च व्हीकल है, मतलब फैल्कन हैवी लॉन्च व्हीकल है जो इस सैटेलाइट को वहां पर लेकर गया है। और सर एलन एलन मस्क का जो स्पेस एक्स है उसने इसको लॉन्च किया गया सर किसके लिए? जुपिटर थ्री के लिए। ओके, और सर ये ना लार्जेस्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट, तो याद रखना कि सर इंडिया मतलब सॉरी वर्ल्ड का सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट किसने लॉन्च किया है? स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है। आप जानते हैं स्पेस एक्स कंपनी है किसकी सर? एलन मस्क की। वहीं अगर हम देखें इसको डेवलप किया था Maxar technology in Palo Alto California ने, और जो लॉन्चिंग व्हीकल है जो इस सैटेलाइट को वहां तक लेकर गया है इसका नाम है सर फैल्कन हैवी रॉकेट गालज, ठीक है। ये शायद गलत लिखा हुआ है, बस ऐसे लिख देना रॉकेट हैवी मतलब sorry Falcon heavy rocket. Okay, Falcon heavy rocket है सर जो स्पेस एक्स का रॉकेट है। स्पेस एक्स आप जानते हैं कंपनी है सर एलन मस्क की, और इसी कंपनी ने इस रॉकेट के जरिए विश्व की सबसे बड़ी कम्युनिकेशन सैटेलाइट भेजी है जो कि प्राइवेट है। और इस सैटेलाइट का काम होगा नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। समझ में आ रहा है ना आप लोगों के? अगर कोई चीज समझ में ना आए ना तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मैं उस चीज को आपको क्लियर कर सकूं। Because let me tell you one thing कि सर करंट अफेयर इससे ज्यादा नहीं आएगा, इससे ज्यादा नहीं आएगा, इतना पढ़ लो मोर देन इनफ है, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना। ओके, वहीं अगर मैं बताऊं सर CDS का अगर आप तैयारी कर रहे हैं, आप I N A, I M A, I F A, O T A कुछ भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो Katara Academy आपके लिए एक ऑनलाइन बैच लेकर आई है जिसका कॉस्ट केवल 1999 और इसका वैलिडिटी एक साल है। इसका वैलिडिटी एक साल है और साथ ही साथ CDS का ऑफलाइन बैच भी Katara Academy में चल रहा है। अगर आपका सपना है सेना में अधिकारी बनने का आफ्टर ग्रेजुएशन, तो ये बैच आपके सपने को पूरा कर सकता है। एक अच्छा बैच है जिसमें जबरदस्त फैकल्टी आपको पढ़ाएंगी। एवरी सेकंड सैटरडे आपका मॉक टेस्ट होगा, रेगुलर बेसिस पे हम आपको डाटा प्रोवाइड करेंगे ताकि आप अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कर पाओ, और एकदम एग्जाम ओरिएंटेड क्लासेस चलने वाली हैं। हमारी क्लासेस ना एकदम एग्जाम ओरिएंटेड चलती है और इस चीज का आप अंदाजा तभी लगा सकते हो जब शुरुआत में आप हमारी क्लासेस को अटेंड करोगे। इवन यूट्यूब पर हमारी काफी क्लासेस पड़ी हुई हैं, अगर आप उन क्लासेस को भी देखोगे you will get fair idea कि सर हम जो है एकदम डिफेंस फोर्सेस के लिए एकदम जबरदस्त कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट है सर, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, वैसे बहुत पुरानी खबर है। मई 30 2024 को चाइना ने अपना एक स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया था। कहां से? तियांगोंग स्पेस स्टेशन से, जो तीन एस्ट्रोनॉट को ऊपर लेकर गया था, जिसमें पहला सिविलियन मेंबर भी था। और इस मिशन का नाम सेंजाउ 16 मिशन था। मैं बता रहा हूं फ्लैट क्वेश्चन आएगा, सेंजाउ 16 मिशन किस कंट्री के द्वारा लॉन्च किया गया? दैट्स इट। कुछ मत पढ़ो, मैं बोल रहा हूं ना, ट्रस्ट रखो, कुछ मत पढ़ो, बस इतना लिख देना कि सर सेंजाउ 16 मिशन चाइना का मिशन है। इससे ज्यादा डिटेल नहीं आएगा, चाहे NDA का पेपर दे दो चाहे CDS का। ओके चलो now sir SpaceX to launch G G SAT twenty. साथ ही साथ अभी देखो, अभी आपने देखा स्पेस एक्स ने दुनिया की सबसे बड़ी आपका प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च किया, साथ ही साथ जी सैट ट्वेंटी को भी लॉन्च करने वाला है। सर ये लॉन्च कर दिया बेसिकली 3 जनवरी 2024 को। The government run New Space India Limited, ISRO's commercial arm, had announced that its newest communication satellite GSAT-20 will be flying on American firm's SpaceX Falcon 9 rocket. मतलब क्या है सर, GSAT-20 इंडिया का सैटेलाइट है। और एक बात समझ में आ रही है कि सर जो GSAT है वो बेसिकली अगर हम देखें सर कम्युनिकेशन सैटेलाइट है इंडिया की, लेकिन इसको लॉन्च कौन कर रहा है सर? फैल्कन 9 रॉकेट। और फैल्कन 9 रॉकेट अभी आपको पता है सर स्पेस एक्स का है। इवन इसने अभी दुनिया की सबसे बड़ी प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी लॉन्च करी है। समझ में आ रहा है ना? सच बताओ समझ में आ रहा है? देखो एक स्काई रूट प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जो हैदराबाद में है, स्काई रूट एरोस्पेस, उसने विक्रम वन रॉकेट लॉन्च किया जो प्राइवेट है। साथ ही साथ जो आपका कंपनी है स्पेस एक्स एलन मस्क की, उसने अपने फैल्कन रॉकेट से विश्व की सबसे बड़ी प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च करी है। साथ ही साथ उसी रॉकेट से इसी फैल्कन एक्स ने, मतलब स्पेस एक्स ने फैल्कन 9 रॉकेट ने इंडिया का जी सैट ट्वेंटी सैटेलाइट भी लॉन्च किया है। दैट्स इट. ओके चलो, discovery of new uranium isotope, सीधा क्वेश्चन है कि सर अगर हम देखें जापान के जो आपके फिजिसिस्ट्स हैं उन्होंने रिसेंटली यूरेनियम का नया आइसोटोप डिस्कवर किया है जिसका एटॉमिक नंबर बानवे है और मास नंबर सर 241 है। याद रहे सर यूरेनियम का नया आइसोटोप लॉन्च किया गया है, मतलब डिस्कवर हुआ है, लॉन्च नहीं कहेंगे, डिस्कवर हुआ है। इस आइसोटोप का एटॉमिक नंबर तो बानवे है लेकिन मास नंबर सर 241 है, 241 है। और वहीं अगर हम देखें सर इसको क्या नाम दिया गया है, यूरेनियम 241 नाम दिया गया है। और वहीं अगर हम देखें, बस सिंपल है, इसको कुछ नहीं है। Theoretically calculation suggested that this isotope could have a life half life of 40 minutes. Sir इस आइसोटोप का जो हाफ लाइफ है वो माना जा रहा है लगभग 40 मिनट है। ओके, ये सब नहीं पढ़ना है, बस इतना है कि अभी रिसेंटली किस धातु के आइसोटोप का डिस्कवरी हुआ है, ऐसे क्वेश्चन आएगा।
तो आप बोलोगे अभी रिसेंटली यूरेनियम के आइसोटोप का डिस्कवरी हुआ है और सर जापान के साइंटिस्ट ने किया, दैट्स इट। ओके, इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से ना, ये इंपॉर्टेंट न्यूज है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं sir, Ramsar sites in India. देखो रामसर साइट्स क्या है कि अगर हम देखें सेकेंड फरवरी 1971 को, 2 फरवरी 1971 की बात है, आज से करीब करीब 50 साल पहले ईरान देश में एक शहर पड़ता है रामसार, वहां पे एक मीटिंग हुई और इसे बोलते हैं रामसार कन्वेंशन, इसे बोलते हैं रामसार कन्वेंशन। इस मीटिंग का यह मेन उद्देश्य था कि पूरी दुनियादारी में, इस पूरी दुनियादारी में जितने भी आर्द्रभूमि स्थल है, आर्द्रभूमि मतलब वेटलैंड साइट्स, जैसे झील, नदी आदि वगैरह वगैरह, जहां थोड़ा साफ पानी भी मिलता है और जहां पे अलग-अलग तरह के जीव जंतु हमें देखने को मिलते हैं। अगर आप एक झील देखोगे तो उस झील में अलग-अलग तरह के कीड़े मकोड़े, पक्षी आदि वगैरह वगैरह तुम्हें देखने को मिलेंगे। तो जैसे हम पेड़ पौधों को बचा रहे हैं, जानवरों को बचा रहे हैं, ऐसी सब देशों ने कहा कि हमें ये रामसार जगह जो है, जो वेटलैंड साइट्स हैं, जो आर्द्रभूमि है, इनको भी बचाना चाहिए। और उन आर्द्रभूमि का जो नाम रखा ना सर, उन आर्द्रभूमि का जो नाम रखा सर, वो ना इसी के नाम पर रख दिया रामसार साइट, क्योंकि मीटिंग रामसार में हो रही थी और रामसार शहर है ईरान में, याद रहे। और इसी वजह से हर सेकेंड फरवरी को वेटलैंड डे मनाया जाता है। आई होप सो आप समझ गए। देखो सुनो, ईरान के शहर रामसार में 2 फरवरी 1971 को एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग को रामसार कन्वेंशन कहते हैं। इस मीटिंग का मेन उद्देश्य है कि सर जो आर्द्रभूमि स्थल है, मतलब एक ऐसी जगह जहां नमी है, ऐसी जगहों को बचाना है। हम जंगल बचा रहे हैं, हम पेड़ पौधे बचा रहे हैं, हम मिट्टी बचा रहे हैं, तो हमें इनको भी बचाना है। और ऐसी जगहों को जो आर्द्रभूमि स्थल है, जहां नमी वाले क्षेत्र हैं, ऐसी जगह को रामसार साइट कह देंगे, रामसार साइट कह देंगे। तो अब ये देखने को मिला है अलग-अलग देश में अलग-अलग रामसार साइट है। तो वर्ल्ड वेटलैंड डे जो 2 फरवरी को मनाया जाता है, इस दिन भारत में 5 और बढ़ा दी गई हैं साइट, पहले 75 थी, 5 और बढ़ा दी गई हैं, तो अब रामसार साइट 80 हो गई हैं। इधर से क्वेश्चन आ सकता है, एनवायरमेंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो याद रखना फ्लैट क्वेश्चन आएगा कि वर्तमान में रामसार साइट कितनी है, 80 है भारत के अंदर। और वहीं इन सब में जो सबसे आर्द्रभूमि का बड़ा स्थल है सर, वो सुंदरवन के जंगल है वेस्ट बंगाल में। और सर जो सबसे छोटा वेटलैंड है वो रेणुका वेटलैंड है जो हिमाचल प्रदेश में, याद रहेगा। तो आज अगर हम देखें आर्द्रभूमि स्थल भारत में कितने हैं सर, 80। पहले कितने थे इससे इस साल, पिछले साल 75 थे। अभी रिसेंटली सेकेंड फरवरी को मीटिंग हुआ, सेकेंड फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता ना, तो उस दिन को थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए 5 और जोड़ दिए। सबसे ज्यादा तमिलनाडु में ऐसी साइट, सबसे ज्यादा तमिलनाडु में, याद रहे तमिलनाडु में सर 16, यूपी में सर ऐसी साइट 10 है, ठीक है। चलो now sir C M S COP 14। देखो कॉप 14 का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज।
अगर हम देखें नॉर्मली, अगर हम देखें सीओपी का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज। यहां पार्टीज मतलब देश है, मतलब सीधे सीधे कहें ये चौदहवीं देशों की मीटिंग है, इसीलिए बोला कॉप 14, चौदहवें देशों की मीटिंग है। लेकिन एक वर्ड लगा हुआ कन्वेंशन, सीएमएस, इसका मतलब क्या है? Convention on conservation of migratory species of wild animals. मतलब क्या है sir? Conservate conservation of migratory species मतलब वो जीव जंतु जो चलते रहते हैं। जैसे आपने देखा होगा भारत में उड़ीसा में एक झील पड़ती है चिल्का झील, और इस चिल्का झील पर ना सर, इस चिल्का झील पर रशिया से पक्षी आते हैं। तो ऐसे पक्षी जो एक देश से दूसरे देश चलते फिरते रहते हैं ना, ऐसे पक्षियों को माइग्रेटरी स्पीसीज कहा जाता है, जो माइग्रेट करते रहते हैं। तो इन देशों का मीटिंग हुआ था सबसे पहले, काफी सारे देशों का मीटिंग हुआ और इस मीटिंग में निकल कर आया कि ऐसे पक्षियों को हमें बचाना चाहिए सर। इसी को लिए बोला कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज। और उन्हीं चीजों को देखने के लिए पक्षी, एनिमल्स, ये जितने भी चलते फिरते जीव जंतु हैं जो जाते रहते हैं, इन्हीं को बचाने के लिए हर साल मीटिंग होती रहती है। अब शुरुआत हुई थी पहली बार और अब ये चौथीवीं मीटिंग है, चौदहवीं, ठीक है, अब ये चौदहवीं मीटिंग है और ये हो रही है सर फरवरी 12-17, मतलब अभी आज से दो महीने पहले मीटिंग हो चुकी है। सच बताओ क्या ये बात समझ में आई नहीं है? सब बेसिकली ये मीटिंग हुई है माइग्रेटरी स्पीसीज को बचाने के लिए। डन, पक्का? ये कॉप वर्ड आप कई बार सुनोगे। कॉप का तो मतलब सीधे कि मीटिंग हो रही है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है, लेकिन किस पार्टी का मीटिंग हो रहा है वो भी तो इंपॉर्टेंट है, किस मुद्दे को लेकर हो रहा है। तो यहां पे एक वर्ड है CMS, conservation of migratory species convention, कि सर जो स्पीसीज, जो जीव जंतु चलते फिरते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह तक जाते रहते हैं, उनके बचाव के लिए मीटिंग है चौदहवीं। इससे ज्यादा सरल भाषा में मैं नहीं बता सकता। चलो, और ये मीटिंग सर उज्बेकिस्तान में हुई है, याद रखना, समरकंद उज्बेकिस्तान में हुई है। आगे बढ़ते हैं sir, wild life protection licensing additional matters for consideration rules 2024, मतलब सीधा है wild life protection licensing rules 2024 आ चुका है। मतलब क्या है सर, रिसेंटली हमारा जो एनवायरमेंटली एनवायरमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज का मिनिस्ट्री है, 40 साल बाद उसने रूल्स फॉर्म किए हैं और वाइल्ड लाइफ ट्रेड से रिलेटेड नए नए रूल्स यहां पर आए हैं, नए नए रूल्स आए हैं, नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया है। हमारे जो आपका एनवायरमेंटली मिनिस्टर है, मिनिस्ट्री है, क्लाइमेट चेंज को लेकर जो मिनिस्ट्री है, उसने ये नोटिफिकेशन 16 जनवरी को लॉन्च किया था कि सर जो आपके वन्य जीव हैं उनको बचाने के लिए मतलब एक तरह का लाइसेंसिंग नियम है, एक तरह के रूल्स हैं कि भाई जैसे मान के चलो कि कुछ ऐसे जानवर होते हैं जंगलों में जिन्हें हम मार सकते हैं, ऐसा वैसे नहीं है, लेकिन अगर जैसे मान के चलो कुछ कंडीशंस दे रखे हैं। एक तो यह है कि सर हमें इस जानवर को बचाना है, एक ये है कि सर हमें बचाना भी नहीं है, मारना भी नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे जानवर भी हैं, कुछ ऐसी प्रजातियां भी जिनको खत्म करना बहुत जरूरी है।
जिनको खत्म करना बहुत जरूरी है, क्योंकि नहीं उन्हें नहीं हम खत्म करेंगे तो आगे वो हमें खत्म कर देंगे। तो इन सब प्रजातियों के लिए रूल्स रेगुलेशंस फॉर्म किए गए, लाइसेंसिंग फॉर्म की गई है, ठीक है। चलो, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बस थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब ये क्वेश्चन आएगा sir, Debrigarh wild life sanctuary, बस खत्म। देखो स्वदेश दर्शन ये ना स्कीम है, स्वदेश दर्शन ऐसा है कि हमारे देश के लोग ना देश विदेश जाते हैं घूमने के लिए, तो मोदी जी ने 2015 में स्कीम लॉन्च करी स्वदेश दर्शन, कि अपना ही देश देख लो, स्वदेश दर्शन सर बहुत अच्छा है। और ये स्कीम 2015 में लॉन्च की गई थी। अभी इसका दूसरा मॉड्यूल आया 2.0। इसमें क्या है कि बहुत सारी जगहों को इंक्लूड किया जाता है कि इस, इस स्मारक को देख लो, इस अभ्यारण्य को देख लो, इंपॉर्टेंट है, इससे हमारा टूरिज्म सेक्टर डेवलप होगा, हमारी और देशों पे निर्भरता खत्म होगी, हम लोग पैसा कमाएंगे। तो जनवरी 2024 में सर डेबरीगढ़ और जो कि बारगढ़ में और खिंडा में, ठीक है, और Khinda and Sambalpur have been included in ministry of tourism. मतलब सर डेबरीगढ़ वन्य अभ्यारण्य जो कि बारगढ़ में है उड़ीसा में, और सर खिंदा जो किधर है संबलपुर, ये दोनों को, इन दोनों को इस स्वदेश दर्शन 2.0 में ऐड कर दिया है। तो इसे ऐड करने से क्या होगा कि एक आदमी जो इन स्कीम्स आदि वगैरह वगैरह के बारे में पढ़ता है वो इसे भी पढ़ेगा, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में जानेगा तो इधर घूमने भी जाएगा। अब क्वेश्चन आ सकता है कि sir Debrigarh wild life sanctuary किधर है, ऐसा क्वेश्चन आता है कि ये वन्य अभ्यारण्य किधर है, ये राष्ट्रीय उद्यान किधर है, तो उसके लिए पता है CURRENT AFFAIRS ही क्वेश्चन बनता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बढ़ने से पहले वही चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूं सर, 25 अप्रैल 2024 को katara defence academy में NDA 2 2024 को टारगेट करने के लिए एक जबरदस्त बैच बन रहा है, जिसमें आपकी एकदम बेस्ट फैकल्टीज आपको पढ़ाने वाले एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज जो पिछले 6-7 साल से लगातार NDA के लिए लगातार एफर्ट्स लगा रहे हैं और बच्चों को सेलेक्ट करा रहे हैं। समझ में आया? तो बहुत अच्छा बैच है। और अगर आपका सपना है, आपका आपकी, अ, मतलब अगर आप लग रहा है कि आपको प्रिपरेशन की रिक्वायरमेंट है, आपके फ्रेंड्स या आपके ब्रदर जो भी NDA की तैयारी कर रहा है, तो उन सब के लिए ये बैच बहुत जबरदस्त बैच हो सकता है, बहुत जबरदस्त बैच हो सकता है जिसमें एक अच्छी टीम आपको पढ़ाने वाली है। और ये बैच 25 अप्रैल को स्टार्ट हो रहा है, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों है। अगर आप एकेडमी नहीं आ सकते तो आप ऑनलाइन भी इस बैच को ले सकते हो। हाँ भाई, प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। वो तो ठीक है कि मेरे को पढ़ना, पढ़ाना पड़ रहा है कि CDS में आ जाता है, NDA में तो चांसेस कम है। सर प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर एक्चुअली में क्या है, तमिलनाडु में नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, वहां पे ताहर जंतु पाया जाता है, वो खत्म हो रहा है, उसको बचाने के लिए तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है। Is it okay? ये वहां का स्टेट एनिमल है, ये वहां का स्टेट एनिमल, एनिमल है। जैसे एक प्रोजेक्ट आया था प्रोजेक्ट टाइगर, एक प्रोजेक्ट आया था प्रोजेक्ट टाइगर, एक अप्रैल 1973 को आया था और इस प्रोजेक्ट का काम था कि सर टाइगर्स को बचाना है। ऐसे एक प्रोजेक्ट आया था सर प्रोजेक्ट एलिफेंट, ऐसे एक प्रोजेक्ट आया था प्रोजेक्ट एलिफेंट जो बेसिकली 1992 में आया था। इस प्रोजेक्ट का मेन टारगेट था एलिफेंट को बचाना है। ऐसी प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल भी आ चुका और इसी तरीके से प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर भी आया है, मतलब नीलगिरी ताहर को बचाना है, तमिलनाडु का स्टेट एनिमल है। मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर सर, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट खबर सर। अभी अगर हम देखें U N F triple C, मतलब United Nation Framework Convention on Climate Change, मतलब क्या है? U N F triple C एक ग्रुप है जिसका मेन काम है कि सर क्लाइमेट चेंज में जो भी बदलाव आ रहा है, मतलब जितने भी मौसम में परिवर्तन आ रहे हैं, इसको कंट्रोल करना। अगर जैसे मान के चलो आप देख रहे हैं कि हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर रेगुलर बेसिस पे बढ़ता जा रहा है, अगर ऐसे ही बढ़ता चला गया बढ़ता चला गया तो एक समय आएगा कि सर मानव जाति खतरे में पड़ जाएगी, जीव जंतु खतरे में पड़ जाएंगे। तो इसको रोकने के लिए sir U N F triple C लगातार मीटिंग करता रहता है, ये ग्रुप लगातार मीटिंग करता रहता है। अब देखो वो वाली मीटिंग सीएमएस की थी और ये वाली meeting U N F triple S F triple C की है। इस मीटिंग की चौदहवीं मीटिंग थी, इसलिए इसको बोला कॉप फोर्टीन और इसकी मीटिंग को बोल रहे हैं कॉप ट्वेंटी एट। इतना बताओ समझ में आया नहीं है? ग्रुप अलग अलग है ना सर। तो COP twenty eight sir Dubai United Arab Emirates में, ठीक है। कब हुई है ये? नवंबर तीस दो हजार तेईस में हुई है। Is it okay? याद रखना कॉप ट्वेंटी एट की मीटिंग दुबई में हुई है सर, ओके। अभी रिसेंटली दो हज़ार तेईस में हुई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और वहीं कॉप ट्वेंटी नाइन सर अजेरबाइजान में होने वाली है। कॉप ट्वेंटी नाइन जो अगले साल मीटिंग होगी, मतलब इसी साल दो हज़ार चौबीस में नवंबर में, ये सर कहां होने वाली है? अजेरबाइजान। और वहीं कॉप थर्टी जो होने वाली है दो हज़ार पच्चीस में, वो होगी ब्राजील। सारे इंपॉर्टेंट है। ऐसे पूछे अट्ठाईसवां कॉप कहां हो रहा है सर? दुबई। उनतीसवां किधर होगा? अजेरबाइजान। और थर्टीवां किधर होगा? ब्राजील। कॉप समझ गया ना, कॉप क्या होता है? चलो आगे बढ़ते हैं सर। नेक्स्ट है sir climate change performance index. देखो इसी समय पर आप जानते हैं सर क्लाइमेट का चेंज हो रहा है बार बार, मौसम लगातार बदल रहा है। अब इसमें कौन सा कंट्री का रैंक क्या है, इसके लिए एक इंडेक्स जारी किया गया। और वहीं अगर हम देखें सर इंडिया का रैंक ना सेवेंथ रहा। मतलब ये जो मौसम में चेंज आ रहा है इसको कंट्रोल करने के लिए इंडिया बहुत प्रयास कर रहा है। और all over the world India सातवें नंबर पर रहा है कि क्लाइमेट चेंज का जो परफॉर्मेंस है उसमें जबरदस्त पार्टिसिपेट किया है। और ये रिपोर्ट बेसिकली ना कॉप 28 के दौरान लॉन्च की गई थी। मतलब जब कॉप 28 की मीटिंग हो रही थी दुबई में, तो उस मीटिंग में ये रिपोर्ट आई कि किस देश का क्या स्थिति है।
कौन देश अपने क्लाइमेट को लेके कितना ज्यादा मतलब क्या है सेंसिटिव है, कौन कितने ज्यादा एफर्ट्स लगा रहा है। तब उसमें इंडिया का रैंक सेवेंथ आया। हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं पिछले लगातार चार पांच साल, चार पांच साल से, किस चीज को, इस क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए। नेक्स्ट है sir vanadium discovered in Gujarat. आप जानते हैं सर वेनेडियम एक तरह का रेयर मेटल है, बहुत ही कम पाया जाता है, कई कई इंडस्ट्रीज में इसको यूज किया जाता है और अभी रिसेंटली सर इसका डिस्कवरी गुजरात में हुआ है। देखो आप पिछला क्वेश्चन याद करो, आ चुका आया था, आया था कि लिथियम का डिस्कवरी किधर हुआ है, तो लिथियम का डिस्कवरी अभी रिसेंटली कश्मीर में हुआ था। सुना होगा आपने कि सर कश्मीर में लिथियम की खोज हुई है। On the other hand sir Gujarat में वेनेडियम की, कि गुजरात में सर वेनेडियम है, ठीक है, चलो इंपॉर्टेंट है। देन है sir fifth world coffee conference, कुछ नहीं है sir, fifth world coffee conference हुआ है, कॉफी को लेके मीटिंग है, काफी सारे देश इस मीटिंग में बैठते हैं। और वहीं अगर हम देखें सर ये मीटिंग कहाँ हुई है सर, बेंगलुरु में हुई है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अगर ये बेंगलुरु में ना होती ना तो इंपॉर्टेंट नहीं था। और ये जो पांचवी मीटिंग है सर सितंबर पच्चीस अट्ठाईस, सितंबर पच्चीस से अट्ठाईस सितंबर तक रही है। और ये जो वर्ल्ड कॉफी कॉन्फ्रेंस है ना, मतलब कॉफी के लिए जो मीटिंग है, ये हर चार साल बाद होती है, हर चार साल बाद होती है। और अभी सर कहाँ हुई है सर, अभी बेंगलुरु में हुई है, याद रखना बस। इससे ज्यादा डिटेल में पढ़ने का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इसका थीम क्या था, कॉन्फ्रेंस किसने ऑर्गेनाइज करी थी, सब बकवास बात है। नेक्स्ट है sir, Japan becomes the first country to land on moon successfully. Sir अगर हम ये देखें जापान चंद्रमा पर जाने वाला पांचवा देश बन चुका है, इज इट ओके? और जापान का अगर हम ये देखें सर ना, अगर हम ध्यान से सुना है सर, स्लिम, स्लिम क्या है? Smart lander for investigating moon, smart lander for investigating moon. मतलब जैसे हमारे भारत का इसरो का लैंडर था, क्या नाम था उसका, विक्रम, रोवर था प्रज्ञान, उसी तरीके से जापान का सर स्लिम, इसको बोलते हैं smart lander for investigating moon. इसको लॉन्च किया था sir Japan aerospace exploration agency ने, जैक्सा ने सितंबर 2023 में। किस रॉकेट के द्वारा, एच, एच टू ए रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया था। कहां से सर, तेनागाशिमा स्पेस पोर्ट से लॉन्च किया था। मतलब सीधा है, जैक्सा ने इस मिशन को लॉन्च किया, इस रॉकेट से लॉन्च किया, यहां से लॉन्च किया, और ये सर चंद्रमा पर गया। और इसका मेन काम है, यहां पे अगर हम देखें, the mission objective is to showcase precision landing within a hundred metre radius using cutting edge technology. कि कटिंग एज टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके सर हंड्रेड मीटर, मीटर रेडियस में इसको क्या करनी है, लैंडिंग करनी है। These things are not important, ये सब बकवास बात है, कुछ मत पढ़ो, बस इतना है सर। जैक्सा चंद्रमा पर गया, जैक्सा जापान की एजेंसी है, पांचवा देश जापान बन चुका है चंद्रमा पर जाने वाला। ओके चलो Now sir PSLV C fifty eight, अभी देखो PSLV C fifty six हमने पढ़ा था, ये polar satellite launching vehicle C fifty eight है और इसका मिशन है सर एक्सपोसैट मिशन। अगर हम देखें इसरो के इस वाले व्हीकल ने PSLV C fifty eight ने एक्सपोसैट फर्स्ट एक्सरे पोलरीमीटर।